Hello friends, welcome back to my channel busy brush. मैं हूं संगीता अवस्थी और आज के वीडियो में आप देखने वाले हैं दो बहुत ही ब्यूटीफुल से वॉल हैंगिंग्स, जिनको बहुत ही कम खर्च में आप घर पे आसानी से बना सकते हैं। फ्रेंड्स, वैसे तो मैंने इन दोनों वॉल हैंगिंग्स को christmas फेस्टिवल के लिए बनाया है, बट आप चाहें तो इनको जनरली भी अपने रूम में या बालकनी में या फिर गार्डन में हैंग कर सकते हैं। ये ब्यूटीफुल होने के साथ साथ आपकी बालकनी में और गार्डन में कुछ नए कलर्स को भी ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, देखने में ये जितने ज़्यादा ब्यूटीफुल हैं, बनाने में उससे भी ज़्यादा इजी हैं। फ्रेंड्स, एक बात मैं और बताना चाहूँगी कि christmas फेस्टिवल के लिए डेकोर आइटम्स की मैं एक सीरीज़ लाने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, मैं कहना चाहूँगी कि आने वाले वीडियोस को आप बिल्कुल भी मिस ना करें, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, जल्दी से वीडियो को कर दीजिए लाइक, क्योंकि बाद में आप भूल जाते हैं भाई। तो बिना देर किए हुए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे पहले मैं बताना चाहूँगी कि बहुत पहले मैंने एक ख़राब पड़ी वॉल क्लॉक से एक बहुत ही ब्यूटीफुल सा आर्ट पीस बनाया था। तो उसमें वॉल क्लॉक से कुछ ऐसे आर्टिकल्स थे जो निकले हुए थे, तो मैंने उनको साइड में रख दिया था और मैंने कहा था कि मैं इनसे कुछ और चीज़ें प्रिपेयर करूँगी। तो ये उसी ओल्ड क्लॉक के पार्ट्स हैं। तो इन दोनों में से एक का यूज़ मैं अपने वॉल हैंगिंग के लिए करने वाली हूँ। तो सबसे पहले हमें इसे स्प्रे पेंट से पेंट कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे ब्लैक कलर का यूज़ किया है। पेंट करने के बाद हम इसे अच्छे से ड्राई होने के लिए रख देंगे। आप चाहें इसके लिए ऑयल पेंट या एक्रेलिक पेंट का भी यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके बाद हमें लेना है थर्माकोल। मैंने यहाँ घर में पड़े हुए पुराने थर्माकोल का यूज़ किया है, जो कि मुझे इलेक्ट्रिक सामान के साथ फ्री में मिला था। इसके बाद मैं यहाँ पे सुपर क्ले का यूज़ कर रही हूँ। ये मैंने पर्पल कलर लिया है। फ्रेंड्स, थर्माकोल के हमें बहुत सारे हार्ट के शेप्स कट कर लेने हैं और उनको इस सुपर क्ले से कवर कर देना है। तो देखिए, इस तरह से मैं कर रही हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं छोटे बड़े कई साइज़ के हार्ट शेप्स को बनाऊंगी। तो यहाँ पे देखिए, पर्पल के बाद मैं यहाँ पे ऑफ वाइट का यूज़ कर रही हूँ। उसके बाद मैं यहाँ बेबी पिंक कलर का यूज़ करूँगी एंड आफ्टर that मैं ब्लू कलर का यूज़ करूँगी। तो इस तरह से हमारे पास कई सारे शेप्स और कलर्स में हार्ट शेप क्रिएट हो जाएंगे। और इसके बाद हमें बॉल्स बना लेनी है और उनको भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कलरफुल क्ले से हमें इसको भी कवर कर देना है। इसी मेथड से मैंने बहुत सारे शेप्स को क्रिएट कर लिया है और ये काफ़ी ब्यूटीफुल भी लग रहे हैं। इसके बाद इसको ड्राई होने के लिए रख देना है। फ्रेंड्स, अच्छी तरह से ड्राई होने के लिए इसे ट्वेंटी फोर आवर का टाइम लगता है। एक बात और फ्रेंड्स, अगर थर्माकोल के शेप्स को हम पहले से कट कर लेते हैं और उसके बाद उसे क्ले से कवर करते हैं तो हमारा क्ले भी कम लगता है और हमारे शेप्स भी अच्छे आते हैं और स्टेबल रहते हैं। तो मुझे कुछ और भी शेप्स चाहिए थे, तो मेरे पास थर्माकोल ख़त्म हो गया था, तो ये मैंने यहाँ पे थिन कार्ड शीट का यूज़ किया है। तो मैंने इस तरह के स्टार्स के शेप्स को क्रिएट किया है और यहाँ पे मैं इसको भी कवर कर लूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह के मैंने फोर स्टार्स को बना लिया है और इसके बाद अब हम बनाएंगे सेंटा क्लॉज की कैप।
तो कैप बनाने के लिए यहाँ पे मैंने रेड कलर की क्ले का यूज़ किया है, तो ये भी सुपर क्ले है और इसमें टूल की हेल्प से हम एक कैप का शेप क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने फोर कैप्स बनाई हैं और उसके बाद अब हम थोड़ी सी डिटेलिंग करेंगे। तो इसके लिए मैंने नीचे की तरफ इसमें राउंड शेप का एक बॉल क्रिएट किया है और उसको यहाँ पे हम इंसर्ट कर देंगे, तो ये एकदम सेंटर का फेस क्रिएट हो जाएगा यहाँ पे। उसके बाद हमें एक पतली सी वाइट कलर की स्ट्रिप बनानी है और नीचे की जो कैप की एज है उसको कवर कर देना है। तो देखिए हम नीचे की तरफ इस तरह से कवर कर देंगे और ये काफ़ी ब्यूटीफुल लग रहा है। तो पूरी कैप को इसी तरह कवर करने के बाद हम ऊपर की तरफ एक छोटी सी राउंड शेप की बॉल बना लेंगे और उसको ऊपर की तरफ हम ऐड कर देंगे। तो देखिए इस तरह से हमारा सांता क्लॉज की कैप रेडी हो चुकी है और ये मैंने चारों बना लिए हैं और ये काफ़ी ब्यूटीफुल लग रहे हैं फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स, वॉल क्लॉक का ये पार्ट अच्छे से ड्राई हो गया है। अब हम नीचे की तरफ यहाँ पे चार होल करेंगे और ऊपर की तरफ दो करेंगे हैंग करने के लिए।
तो
वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए मैंने होल करना इसमें नहीं दिखाया है, बट आप किसी भी पॉइंटेड टूल से या सेफ्टी पिन की हेल्प से उसको गर्म करके और छोटे-छोटे नीचे से चार होल बना लें और ऊपर की तरफ दो बनाने हैं। फ्रेंड्स उसके बाद मैंने ये पिंक कलर का नेट क्लॉथ लिया है और इसको फोर पार्ट्स में डिवाइड करके और इसके बाद मैंने इसको कट कर लिया है। तो राउंड शेप में हम इसे कट कर लेंगे, फोर पार्ट्स हैं इसमें देखिए आप। इसके बाद सेंटर में हम थर्माकोल बॉल रखेंगे और अच्छे से नीडल की हेल्प से हम धागे को इंसर्ट करते हुए ऊपर की तरफ प्रेस करके इसको पकड़ लेंगे, अच्छे से इसको टाई कर देंगे और हमारा टैसल रेडी हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इस तरह के मैंने फोर टैसल्स को रेडी कर लिया है और ये बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहे हैं। इसके बाद हमने जो शेप्स रेडी किए थे उनको एक सीक्वेंस में रख लेंगे, सेट कर लेंगे जैसे भी हमें उन बॉल्स को, शेप्स को लगाना है।
ऐसा करने से हमें कोई कंफ्यूजन भी नहीं होगा और काम भी हमारा फटाफट से हो जाएगा।
फ्रेंड्स वन मोर थिंग, यहाँ पे जितने भी शेप्स को मैंने लगाया है उन सब के बीच में हमें थर्माकोल की बॉल्स को ऐड करना है। ये थर्माकोल की बॉल्स जो हैं वो इस तरह के शेप्स को अच्छे से कॉम्प्लीमेंट भी करेंगी और ये बहुत ही चीप रेटेड हमें मिल जाती हैं। तो फ्रेंड्स अब हमें लेना है ये मोटा थ्रेड और एक नीडल, जिसकी हेल्प से हम अपने वॉल हैंगिंग को रेडी करेंगे। तो सबसे पहले हम लेंगे टेसल। टेसल में हम नीडल को इंसर्ट करते हुए वन बाय वन सारे शेप्स को थर्माकोल बॉल्स के साथ ऐड करते हुए क्रिएट करेंगे। फ्रेंड्स वॉल हैंगिंग के सारे शेप्स को मैंने सुपर क्ले से ही रेडी किया है और इसी वजह से मैं इसके साथ थर्माकोल बॉल्स को ऐड कर रही हूँ।
क्योंकि जो बीड्स की शाइन होती है वो डिफरेंट होती है और वो इस क्ले के साथ बिल्कुल भी कॉम्प्लीमेंट नहीं करती, इसी वजह से मैंने थर्माकोल बॉल्स का यूज़ किया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं फोर स्ट्रिंग्स को रेडी कर रही हूँ और नीडल और थ्रेड की हेल्प से मैं इसको इसमें हैंग कर रही हूँ। तो देखिए, ये जैसे हमने फर्स्ट वाला किया है उसी तरह से हमें सारे कर लेने हैं। और ऊपर की तरफ हैंगिंग के लिए हमें इस तरह का पिंक कलर का जूट रोप मैंने यहाँ पे टाई कर दिया है और ये काफ़ी ब्यूटीफुल लग रहा है। और यहाँ पे इसको बालकनी में मैंने ग्रीन क्रीपर के साथ स्टाइल किया है, ये बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है, क्यूट लग रहा है। और फ्रेंड्स, christmas फेस्टिवल के लिए बहुत ही ब्यूटीफुल सा हमारा एक वॉल डेकोर पीस बनकर रेडी हो गया है। देखिए कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है। तो फ्रेंड्स, आपको ये कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो अब हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट डेकोर आइटम की तरफ, जिसके लिए मैंने यहाँ पे फैब्रिक शॉपिंग बैग का यूज़ किया है और ये हमें मिल जाते हैं एकदम फ्री में जब भी हम कोई कपड़ा या कोई भी आ, क्राफ्ट वगैरह का आइटम लेते हैं तो इस तरह के फैब्रिक बैग्स हमें मिल जाते हैं। और इसको मैंने कट कर लिया है, तो इसको मैं इस तरह से राउंड राउंड कट करूँगी कि हमें एक बहुत ही लंबी सी स्ट्रिप मिल जाए। तो ये देखिए मैंने कट कर लिया है। और अब हमें चाहिए थर्माकोल का एक राउंड शेप। तो ये शेप मैंने अपने यहाँ पड़े हुए एक पुराने थर्माकोल के पीस से निकाला है। तो हमें अपने डेकोर आइटम के लिए इसी तरह व्हील जैसा शेप चाहिए। तो यहाँ पे मैं स्ट्रिप्स को इसमें रैप करूँगी। तो कहीं कहीं हमें बीच बीच में इस स्ट्रिप को स्टिक भी करना है, जिसके लिए मैंने यहाँ पे फैब्रिक ग्लू का यूज़ किया है। और तो इस स्ट्रिप को राउंड एंड राउंड घुमाते हुए हम पूरे व्हील को इसी से कवर कर लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपके पास इस तरह का फैब्रिक कैरी बैग नहीं है तो आप नेट क्लॉथ या फिर सैटिन रिबन से इसको कवर कर सकते हैं। तो इस तरह से देखिए अब ये कम्प्लीटली कवर हो गया है। तो यहाँ पे मैं दो टाइप के रोज़ेज़ का यूज़ कर रही हूँ, एक फोम रोज़ हैं और एक पेपर रोज़ हैं। तो ये पिंक कलर वाले फोम रोज़ हैं, ये देखने में काफ़ी ब्यूटीफुल लगते हैं। ये ट्वेल्व रोज़ेज़ का बंच होता है और ये I think light pink वाले ये ट्वेंटी रुपीज़ का पैकेट था और paper rose I think fifteen rupees के थे। तो इस तरह के मुझे दो पैकेट रिसीव हुए थे। तो रोज़ेज़ के साथ हम यहाँ आर्टिफिशियल ग्रास का भी यूज़ करेंगे। तो ये एक ग्रास मैट थी जो कि मैंने बहुत पहले परचेज़ करी थी। तो यहाँ पे तो उसके कुछ पीसेस बचे हुए थे, उसी का मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। तो जो भी रोज़ हैं उनको हम बीच में इंसर्ट कर देंगे। फ्रेंड्स, इन रोज़ेज़ की जो रोज़ स्टिक्स हैं वो वायर की बनी हुई हैं, तो इससे हमें ये फ़ायदा होगा कि हम इसे आसानी से इस रिंग में अटैच करते जाएंगे। तो देखिए पहला रोज़ हमने ग्रीन ग्रास के साथ अटैच करते हुए इस रिंग से इसको सेट कर दिया है। अब हम इसी तरह से जितने भी हमारे पास रोज़ेज़ हैं उनको सेट करते जाएंगे। तो फ्रेंड्स, एक बात मैं और बता दूं कि जब भी हम इस स्ट्रिप को इसके ऊपर राउंड एंड राउंड कवर करते हैं तो एक के ऊपर दूसरी लेयर चढ़ जाती है, जिसकी वजह से अच्छे से जो फ्लावर्स हैं वो इसमें इंसर्ट नहीं हो पाता उसका वायर। तो उसके लिए अगर आप चाहें तो किसी भी पॉइंटेड टूल की हेल्प से पहले वहाँ पे एक होल बना लें और उसके बाद आप वायर को उसी होल में इंसर्ट करें। तो इससे आपके जो रोज़ेज़ होंगे वो गिरेंगे नहीं, डिसबैलेंस नहीं होंगे और वो एक ऑर्डर में रहेंगे। तो इस तरह से देखिए वन बाय वन हमें सारे रोज़ेज़ को ऑर्डर में इस तरह से इंसर्ट कर देना है। और इस तरह देखिए हमारा व्हील अभी से कितना ब्यूटीफुल सा लगने लगा है। फ्रेंड्स, एक बात मैं और कहूँगी कि अगर आपने अभी भी मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से वहाँ पे जाके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे भी मैं बहुत सारी अमेजिंग और इंटरेस्टिंग एक्टिविटीज़ को शेयर करती रहती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, बातों ही बातों में व्हील हो गया है रेडी। और इसके बाद हम इस तरह का पतला सा लेस लेंगे जो कि है गोल्डन कलर का, और इससे हम बनाएंगे ब्यूटीफुल सा बो। क्योंकि मेरा व्हील बहुत बड़ा नहीं है इस वजह से मैंने इस तरह के पतले लेस का यूज़ किया है।
तो इस तरह के हमें चार शेप बना लेने हैं और देखिए काफ़ी ब्यूटीफुल लगने लगा है। इसको हम लगाएंगे अपने व्हील में, लेकिन उससे पहले हमें बनाना है हैंगिंग। तो उसके लिए मैंने एक छोटा पीस ले लिया है इस लेस का
और इससे बनाएंगे हम एक लूप
और इस तरह से इंसर्ट करते हुए हम एक कॉर्नर को दूसरे में से निकाल लेंगे। तो देखिए ये इस तरह से हमारा बन जाएगा और पीछे की तरह हम इसे स्टिक कर देंगे। अब मेरे पास दो गोल्डन फ्लावर थे तो उनको यहाँ पे मैं स्टिक कर रही हूँ। अक्सर हम अपने हेयर एक्सेसरीज़ में इस तरह के रोज़ेस का या फ्लावर्स का यूज़ करते हैं, आप उनको भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ग्लू गन ख़राब हो जाने की वजह से मैंने यहाँ पे फैब्रिक ग्लू से गोल्डन फ्लावर्स को स्टिक किया था, बट बाद में मैंने इसको डबल साइडेड टेप से स्टिक किया था तो वो अच्छे से स्टिक हो गए थे डबल साइडेड टेप से। इसके बाद हमें लेनी है थर्माकोल बॉल्स और उनको बीच बीच में फैब्रिक ग्लू की हेल्प से स्टिक कर देना है। और ये देखिए कितना ब्यूटीफुल लुक निकल के आया है इस व्हील का। तो फ्रेंड्स देखिए मैंने इसको कितना ज़्यादा ब्यूटीफुली क्रिएट किया है। तो फ्रेंड्स बताइए ये Christmas Day के लिए है ना बेस्ट वॉल डेकोर? मुझे तो ये बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है। आपको कैसा लग रहा है प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स आने वाले वीडियोस में मैं आपको ये स्टाइल करके ज़रूर दिखाऊंगी। तो फ्रेंड्स christmas फेस्टिवल के डेकोर आइटम्स के लिए अगर आप और भी वीडियोस चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ। चैनल पर नए हैं और वीडियो को फर्स्ट टाइम वॉच कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और बेल बटन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले।
वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए और इसको इतने पेशेंस के साथ देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सपोर्ट करें। Thanks for watching friends, bye, take care, love you all.